हेलो फ्रेंज, जागुरती कुखाउसमा तमारू सागच्छे तो आजे आपने बनावी सुवरत अने उपवासमा खाई सकीये तेवी सिंग डाणानी सरस्मजानी पोचीयेवी सुखडी जे खावमा खुबड टेस्टी लागे छे औने आ सुक्री ने आपने खांड वगरज अने उच्छा गीमा बनावी ने तैयार करवाना छे तो त्याना माटे आपने एक वासन लाईसु हवे एक बावल जितला मखफरी ना दाना एड करीने त्याने रोष्ट करी लेवाना छे त्याने आपने ग्यस नी मीडियम आँच पर 10-15 मिनिट सु दियारी ते सेकता राईसु जेती करीने त्याना फोत्रा जूपर थी निकर से अने मकफरीना दानामा एक पर दानों कारो नहीं पड़े त्याना माटे आपने एक मिक्षजार मा एड करी दाना माटे आपने एक मिक्षजार मा एड करी दाईसु હવે આ પાવડर આપણે વધારે પર્તો જીણો નથી કરવાનો થોલો દાણે દારંજ રાખવાનો છે पावडर आपणे वधारे पर तो जीनो नतिक करवानो थोड़ो दाने दारज राखवानो छे तो हवे आपणो पावडर तयार छे खोलीने चेक करिये तो तमे जोई सको छो आ रिते थोड़ो कर करो ज राखवानो छे वधारे पर तो बारिक नतिक करवानो तो तो तेने अलग चमची जेटलो गी एड करीशु अने कप प्रमाणे गाणिये तो वन फोर कप छे हवे एक कप जेटलो गोर एड करीशु तो गोर ने आपड़े खाली ओगारवानो छे त्यानो पायो बिलकुल पर नथी करवानो तो तमे जोई सको छो थोड़ी वार पाची गोर आपड़ो ओ तो दिज मेल्ट करवानो छे तमे जोई सको छो बिलकुल आ रितनो राखवानो तो हवे आगवर ना पायम आपड़े जे पावडर छे ते एड करीशु तो बेक अप जेटलो आ पावडर छे तो तेने एड करी दाईए औने सारी रिते मिंक्स करीशु जो तमने आमा एक चम तो तेने आपड़े अलग थी थाड़ी मा निकाड़ी लए तो थाड़ी ने में पैले थी गी लगावी ने चिक्णी करी दीदीचे तो हवे आ सुक्री ने आपड़े सारी रिते थारी मा स्प्रेड करी देवानी स्प्रेड थाई जाए पच्छी आ सुक्री ने आपड़े पाथी 10 मिनिट सुदी थन्दी थावा दैशु पच्छी तेमा कटिंग करी शु तो हवे 15 मिनिट पच्छी आपड़े सुक्री सरस्री थन्दी थाई गाई छे तो आपड़े कटिंग करी लाइए तो टुक्डा तमे तमारी दीते नाना मोटा करी सको छो तो हूं मिडियम साइज राखो छु तो हवे आपड़े या सुक्री तयार छे तो तयन्द अपड़े एक पलेट मा निकाड़ी ने सव करी तो तयार छे आपड़े व्रत अने उपासमा खाई सकेते वी सिंग डाणानी सरस्मजा नी पोचिए वी सुक्री तमे जो saja कोच खुबच सरसरी ते टुटी जाई छे subscribe कर थांक यू